दोस्तों जो आज यहाँ पे d.El.Ed का एग्जाम हो रखा है उसका हम यहाँ पे सॉल्यूशन देखने वाले हैं, जीएस का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। जीएस की जो ANSWER KEY है दोस्तों हमारे अनुसार क्या है वो यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक है दोस्तों यहाँ पर कि अंग्रेजों ने सूरत में पहली फैक्ट्री किसकी अनुमति से स्थापित की थी? तो बहुत सरल प्रश्न था ये, जहांगीर इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर दो कि सर्वाधिक यूरेनियम का भंडार कहाँ पर स्थित है? तो अगर देश की बात करें तो ऑप्शन के अनुसार आपको ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर सही मिलेगा, ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार आपको पूछा गया था कि किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? तो देखिए दोस्तों यहाँ भारत में है तो ब्रह्मपुत्र हो गया है, सिंधु हो गया है, सतलज हो गया है, इन सभी का दोस्तों यहाँ पर जो उद्गम होता है चीन से होता है। तो यहाँ पर सी बिल्कुल सही आंसर है, चेनाब यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। व्याख्या दोस्तों आप यहाँ पे देख लीजिएगा। क्वेश्चन चार था कि सबसे उच्चतम ऊर्जा किस में होती है? तो देखिए ऑप्शन के अनुसार अगर बात करें तो यहाँ पर इसका मिलेगा ऑप्शन सी, यानी नीला प्रकाश दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सही है। अब यहाँ पर देखिए, देखिए दोस्तों तरंग दैर्ध्य की जब हम बात करते हैं ना कि तरंग दैर्ध्य जिसकी जितनी ज्यादा होती है उसकी जो ऊर्जा होगी वो उतनी ही कम होगी। तो यहाँ पर इस फॉर्मूले से दोस्तों इसका यहाँ पर रिलेशन होता है, एनर्जी इसकी अपोजिट होती है। तो यहाँ पर जितनी ज्यादा तरंग दैर्ध्य होगी ऊर्जा उतनी ही कम यहाँ पर होगी। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा यहाँ पर आपको तरंग दैर्ध्य की बात करें ना तो यहाँ पर आपको मिलेगा चार सौ, यानी बैंगनी यहाँ पर सर्वाधिक है और नीचे नीचे आओगे तो कम होता जाएगा। देखिए दोस्तों ये नैनोमीटर में है इसलिए कंफ्यूज मत करना, आप बोलोगे कि चार सौ यहाँ पर बड़ा है, चार सौ छोटा है, छह सौ बड़ा है, तो नैनोमीटर टेन की पावर माइनस नाइन होता है, तो नीचे आप जैसे आओगे तो बढ़ता जाएगा। तो इस हिसाब से अगर आप देखोगे तो नीला यहाँ पर इसकी तरंग दैर्ध्य ज्यादा है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पांच, और यहाँ पर पूछा गया है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है। तो मूल कर्तव्य दोस्तों यहाँ पर पूछा गया था, तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आने वाले एग्जाम के लिए। तो ग्यारह के ग्यारह जो मूल कर्तव्य हैं वो आपको देख के जाना है। तो मतदान वाला दोस्तों यहाँ पर कोई नहीं है, यानी ऑप्शन ए यहाँ पर गलत होगा, बाकी सभी हमारे ये मूल कर्तव्य हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर छह, और यहाँ पर पूछा गया है, देखिए केंद्र और सरकारी कामकाज के निर्वाह में हुई जो अन्य प्राप्तियां संघीय सरकार को जो प्राप्त समूचा राजस्व होता है वो यहाँ पर कहाँ पे जमा होगा? वो होगा राज्य की संचित निधि में। थोड़ा डाउट है लेकिन right answer option number C है। क्वेश्चन नंबर सात की बात करते हैं। देखिए सातवां पूछा गया है कौन सा, अ, कौन पृथ्वी ग्रह पर कार्बन चक्र में कार्बन ऑक्साइड का योगदान करते हैं? तो यहाँ पर कार्बन ऑक्साइड, अ, कार्बन ऑक्साइड का चक्र है और कौन यहाँ पर कार्बन ऑक्साइड यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं। तो ऑप्शन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको मिलेगा सी, अ, यानी एक, दो और चार। ज्वालामुखी क्रियाओं से भी कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, श्वसन क्रिया में भी हम ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जैव पदार्थ का जब क्षय होता है तो वहां पर भी ऑक्सीजन, अ, कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होता है, ह्रास होता है। लेकिन प्रकाश संश्लेषण दोस्तों एक ऐसी क्रिया है जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण किया जाता है, ना कि छोड़ा जाता है, ऑक्सीजन को छोड़ा जाता है। तो ऑप्शन यहां पर सी राइट होगा।
पिचानवा ऑस्कर अवार्ड 2023 के बारे में यहाँ पर जो कथन सत्य है वो आपको बताना है। तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म आर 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 गलत है, क्योंकि ये सर्वश्रेष्ठ जो यहाँ पर सॉन्ग है ओरिजिनल सॉन्ग उसका अवार्ड दिया गया था। तो ऑप्शन दो और तीन यहाँ पे सही है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री मिशेल यो और सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म द एलिफेंट व्हिस्पर्स। तो यहाँ पर दोस्तों ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, बाकी सभी गलत है। तो व्याख्या आप यहाँ पे देख लीजिएगा। चलेंगे क्वेश्चन नंबर नौ और क्वेश्चन नंबर दस आपको पूछा गया है और ग्यारह दस पूछा गया है। देखिए प्रेस की स्वतंत्रता, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, तो यह सरल है, तीन मई को हम मनाते हैं। खेलों के संबंध में यहाँ पर आपको बताना है कि खेलों के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए अर्जेंटीना ने फुटबॉल का जो विश्व कप हुआ था ये जीता था, बिल्कुल सही है। कॉमनवेल्थ में भारत की जो रैंक है वो तीसरी है, जो कि गलत है क्योंकि भारत की रैंक चौथी है। आईसीसी टी ट्वेंटी कप 2023 का ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता है, तो एक और तीन यहां पर सही है, दो गलत है। क्वेश्चन नंबर यहां पर है ग्यारह और क्वेश्चन नंबर बारह। देखिए कौन सी प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है? तो आप सभी कहोगे कि अरावली जो है ये विश्व की सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला में से एक है, तो अरावली इसका राइट आंसर है। कौन सा संविधान संशोधन अनुच्छेद राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है? तो आप कहोगे कि दो एक तीन, तो यानी अनुच्छेद 213 में यहाँ पर अध्यादेश राज्यपाल को देता है। क्वेश्चन नंबर तेरह और क्वेश्चन नंबर चौदह है, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कितने सांसदों के समर्थन की आवश्यकता होती है? तो अगर हम बात करें तो मिनिमम दोस्तों यहाँ पर बात करें तो 50 सदस्यों का होना आवश्यक है, तो 50 सदस्यों का समर्थन होना आवश्यक है, तभी जाके अविश्वास प्रस्ताव को प्रस्तुत किया जा सकता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। चौदहवा है कि केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना निम्न में से किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो के संथानम रिपोर्ट, देखिए ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। चीफ विजिलेंस जो कमिश्नर वगैरह है, जो आयोग है, कमीशन है, के संथानम रिपोर्ट के आधार पर किया जाता है। पंद्रहवा सोलहवा क्वेश्चन है, देखिए दोनों न्यायाधीश निम्नलिखित में से किसके नियंत्रण में काम करते हैं? तो जिला सत्र न्यायाधीश जो होते हैं ना, ये राज्य के उच्च न्यायालय के यहाँ पर नियंत्रण में कार्य करते हैं। तो जिलाधीश से दोस्तों कोई मतलब नहीं होता है, राज्य के राज्यपाल भी नहीं, विधि मंत्री भी नहीं, तो राज्य के उच्च न्यायालय यहाँ पर सटीक आंसर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सोलह आंसर आपको दिख गया है एक और तीन। देखिए दोस्तों यहाँ पर जन विकास में भागीदारी, ये तो बिल्कुल सटीक आंसर है। लोकतांत्रिक का विकेंद्रीकरण, यह भी बिल्कुल सही है। वित्तीय संग्रहण, देखिए ये पंचायती राज व्यवस्था में नहीं हो सकता है, तो वित्तीय संग्रहण का मतलब क्या होगा यहाँ पर, तो ये होगा नहीं, तो जहां पर भी चार आएगा वो गलत हो जाएगा, तो यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। देखिए दोस्तों अगर करेक्शन कराने की बात करें तो कर, नीचे कमेंट करवा देंगे, लेकिन अभी तक के हिसाब से हमारा जो आंसर की है ये सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, पूछा है किसका प्राकृतिक मच्छर प्रतिकर्षी तैयार करने में किया जाता है? तो लेमन जो घास है इसका प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, तो ध्यान रखिएगा लेमन घास। क्वेश्चन है सोलह अठारह है, झिरोली और चंडाक जो बागेश्वर और पिथौरागढ़ में है। तो बिल्कुल दोस्तों ये मैग्नेसाइट के लिए प्रसिद्ध है, ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है 19 और 20। देखिए सोलह सौ अट्ठावन में मुगल शाहजादे ने श्रीनगर में शरण ली थी पृथ्वीपति शाह के कार्यकाल में, तो ये सुलेमान सिको था, यानी जो दारा शिकोह का बेटा सुलेमान सिको था उसने शरण ली थी। क्वेश्चन नंबर 20 है, भीमबेटका की गुफा की बात करें तो प्रागैतिहासिक चित्रों से है। यशपाल मठपाल, यशोधर मठपाल जी ने इन पर रचना भी लिखी है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर 21 और क्वेश्चन नंबर 22 और यहाँ पर पूछा गया है कि राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देने के लिए स्थानीय हस्तशिल्प और सांस्कृतिक गतिविधियों को समर्थन प्रदान करता है। तो देखिए खेल सेवाएं राष्ट्रीय विरासत से मतलब नहीं होगा, यहाँ पर पर्यटन से मतलब होगा। ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, कांग्रेस द्वारा भारत की पूर्ण स्वतंत्रता के लक्ष्य की घोषणा किस अधिवेशन में की गई थी? तो आप कहोगे कि जो लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस का, वहां पर पूर्ण स्वतंत्रता की बात की गई थी और ये ऑप्शन बी यहां पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है तेईस और क्वेश्चन नंबर है चौबीस। देखिए भारत के कितने राज्य समुद्री तट से लगे हैं? तो आप कहोगे कि यहाँ पर नौ तट लगे हैं, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। व्याख्या देख लीजिएगा। क्वेश्चन चौबीस से पूछा गया है कि प्राकृतिक बहुलक नहीं है, तो देखिए प्राकृतिक बहुलक होता है सेलुलोज होता है, रेशम होता है, रबड़ होता है, प्लास्टिक नहीं होता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहां पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 25 और क्वेश्चन नंबर 26 है और पूछा गया है कंप्यूटर में निम्न में से कौन उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है? तो ये कंपाइलर का काम होता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, तो कंपाइलर यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 26 है कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो देखिए जो अगर हम संघ लोक सेवा आयोग की बात करते हैं तो वो राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह सोलह में बताया गया है। और राज्यों के जो राज्यपाल, राज्यों के जो लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष होते हैं और उनकी नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। व्याख्या दोस्तों आपके सामने है, इसे आप पढ़ लीजिएगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे, सत्ताईसवां है और अट्ठाईसवां है। देखिए प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो आप सब कहोगे कि गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, तो गोदावरी ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 28 है, देखिए आप इसे इंग्लिश में पढ़ लीजिएगा, हिंदी में इसकी काफी टफ लैंग्वेज है। कौन सा भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? तो करेंसी का नियमन होता है, विदेशी व्यापार का नियमन दोस्तों यही गलत होगा, साख का नियमन होगा, देश के विदेशी विनिमय कोषों का रखवाली करना यह भी इसका कार्य होगा, लेकिन जो ऑप्शन बी है ना ये गलत होगा। देखिए जो फॉरेन एक्सचेंज होता है ना उसको कौन कंट्रोल करता है? आरबीआई तो करता है, तो ये सही होगा। जो विदेशी व्यापार का नियमन है वो वाणिज्य मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन बी यहां पर गलत है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, तीस और इकतीस, मानव विकास रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया जाता है? आप कहोगे कि यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है। अभी हाल ही में भारत की रैंक कितनी थी? 132 भारत की रैंक थी। एलपीजी का मुख्य घटक क्या होता है? देखिए ब्यूटेन प्रोपेन आपने सुना होगा, तो ब्यूटेन ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही होगा, तो ब्यूटेन यहां पर बिल्कुल सही आंसर है। और हमारे जलमंडल का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? आप कहोगे प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है।
सर्वेंट्स ऑफ सोसाइटी, देखिए इंडियन सोसाइटी की बात करते हैं तो ये यहाँ पर आपको मिलेगा गोपाल कृष्ण गोखले, ध्यान रखिएगा गोपाल कृष्ण गोखले सही है। और मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन था? तो आप कहोगे जी तक्षशिला यहाँ पर बिल्कुल सही था, तो ये यहाँ पर था। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर चौंतीस पैंतीस, देखिए उत्तराखंड का सबसे बड़ा हिमनद गंगोत्री है, दूसरा सबसे बड़ा हिमनद मिल्लम है, दूसरा सबसे बड़ा हिम्मत हिमनद पिंडारी है और कुमाऊं का सबसे बड़ा हिमनद मिल्लम है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है और क्वेश्चन नंबर छत्तीस पैंतीस है पूछा गया है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो देखिए दोस्तों इसका आंसर आपको मिलेगा ऑप्शन नंबर, देखिए जी ट्वेंटी की स्थापना 2003 में, जो पहले ही गलत हो चुका है। जी ट्वेंटी में 20 सदस्य हैं और 19 देश व एक यूरोपीय संघ है, यह भी बिल्कुल सही है। जी ट्वेंटी नेताओं का शिखर सम्मेलन राज्य सरकार के प्रमुख स्तर पर 9 और 10 सितंबर 2023 को, तो यह भी सही है। तो ऑप्शन नंबर 2 और 3 यहाँ पे सही है। और व्याख्या दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, 2003 नहीं 1999। जागेश्वर मंदिर समूह की बात करते हैं तो सबसे बड़ा मंदिर समूह है उत्तराखंड राज्य के अल्मोड़ा जिले में है। इस मंदिर का सबसे प्राचीन मंदिर महामृत्युंजय मंदिर है और यहाँ पर दोस्तों योगदान पाल राजाओं का नहीं था, ये कार्तिकेय राजाओं का था, कत्यूरी कार्तिकेय राजाओं का। तो ऑप्शन सी यहाँ पर गलत होना चाहिए। सैंतीसवां है उत्तराखंड का सर्वाधिक नगरीकृत जिला कौन सा है? उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीकृत जिला कौन सा है? तो ये है देहरादून, ऑप्शन ए सही है। और सबसे कम बागेश्वर है। नेत्रदान में कौन सा भाग दिया जाता है दान करने के लिए? तो आप कहोगे जी कार्निया दिया जाता है, ऑप्शन सी यहां पर सही है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, उनचालीस, चालीस, इकतालीस, सिकंदर किसके समय में आक्रमण किए थे? तो देखिए सिकंदर की बात करें तो उस समय कौन था? घनानंद था। तो नंद वंश का यहाँ पर शासन था उस समय, ऑप्शन ए सही होगा। आजाद हिंद फौज का जो गठन हुआ था 1943 में, तो ये कहां पर हुआ था? तो ये हुआ था सिंगापुर में, 1943 सिंगापुर में, ठीक है, 21 अक्टूबर 1943 सिंगापुर में। गोल गुंबद कहां पर स्थित है? गोल गुंबद की बात करते हैं तो ये बीजापुर में है और मोहम्मद आदिल शाह के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। क्वेश्चन नंबर 42, क्वेश्चन नंबर 43 और 44, कौन सी मिट्टी सबसे अधिक उपजाऊ है? तो सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? आप कहोगे कि सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी जलोढ़ होती है, ऑप्शन सी यहां पर सही होगा। देखिए सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को कौन रोकता है? तो यहां पर रोकने का काम करता है ओजोन परत रोकता है, यानी ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, तो देखिए जावा की बात करते हैं तो जावा क्या है? जावा तो एक लैंग्वेज है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर गलत होगा, यानी ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 45, 46, प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली किस अधिनियम के तहत शुरू की गई थी?
तो प्रांतों में द्वैत शासन की प्रणाली जो की गई थी ये भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत की गई थी। ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सर्वप्रथम किसने कहा था? तो आप कहोगे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस ने कहा था, 1944 में कहा था और सिंगापुर से कहा था। देखिए सैंतालीसवां है और अड़तालीसवां क्वेश्चन है कि सही कालक्रम अनुसार आपको लगाना है। तो देखिए दोस्तों वुड डिस्पैच की बात करते हैं ना, तो ये होता है, कब होता है ये 1900 अगर आप देखोगे तो ये होगा उन्नीस अठारह सौ चौवन में, सॉरी। मेकाले का जो ऑन मिनट्स यहाँ पर था एजुकेशन 1835 में आता है। द सर्जेंट एजुकेशन रिपोर्ट ये 1944 की है और अठारह सौ बयासी तिरासी की बात करें तो इंडियन एजुकेशन हंटर कमीशन था। तो दो एक चार तीन ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। अब हाइड्रोजन में सर्वाधिक ईंधन क्षमता होती है तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। उनपचास और पचासवां क्वेश्चन देखिए, भारत के विभाजन के समय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आप कहोगे कि जेबी कृपलानी जी थे और राष्ट्रकूट साम्राज्य का जो यहाँ पर संस्थापक था, नींव रखी थी, वो दंती दुर्ग ने रखी थी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये प्रश्न थे जो 50 प्रश्न आपको जीएस के पूछे गए थे, रीजनिंग का भी आपको यहाँ पे सॉल्यूशन करवा देंगे। तो ये जीएस के प्रश्न थे आपके, यहाँ पर आपके इनमें कितने क्वेश्चन आपके सही बने हैं नीचे कमेंट में जरूर बताएगा। लेवल कैसा था यहाँ पर जीएस वाला यह भी बताएगा, क्योंकि इसमें मैथ्स वाला पोर्शन भी होता है ना, तो वहां पर थोड़ा अच्छा हो जाता है, तो यहाँ पर थोड़ा टफ लेवल बन जाता है। बाकी जीएस का तो हमारे अनुसार बहुत सरल पेपर था। तो यहाँ पर दोस्तों इतना ही है, मिलेंगे नई वीडियो में। जय हिंद, जय उत्तराखंड और जय देवभूमि।